सुप्रभात, नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं सुबह नौ बजे। मैं हूं प्रीति सिंह। आइए शुरुआत करते हैं मुख्य समाचारों के साथ। सरकारी बैंकों को अंतर्राष्ट्रीय आकार देने और पांच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था के लक्ष्य को लेकर सरकार का बड़ा कदम। सार्वजनिक क्षेत्र के चार बड़े बैंकों में होगा छह छोटे बैंकों का विलय। मर्जर के बाद रह जाएंगे सिर्फ बारह सरकारी बैंक। बैंकों में पचपन हजार दो सौ पचास करोड़ रुपए की पूंजी डालने का भी ऐलान। वित्त मंत्री ने कहा, मजबूत बैंकों से अर्थव्यवस्था को मिलेगी रफ्तार। असम में राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर की अंतिम सूची आज होगी प्रकाशित। मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने कहा, एनआरसी से बाहर होने पर चिंतित होने की जरूरत नहीं, हर किसी को नागरिकता सिद्ध करने का मिलेगा पूरा मौका, जरूरत पड़ने पर दी जाएगी मुफ्त कानूनी सहायता। आयकर रिटर्न जमा करने की आखिरी तारीख आज। डेडलाइन के बाद 31 दिसंबर 2019 तक रिटर्न दाखिल करने पर पांच हजार रुपए और 31 दिसंबर के बाद दस हजार रुपए लगेगा जुर्माना। राष्ट्रपिता महात्मा गांधी की 150वीं जयंती पर साबरमती रिवर फ्रंट पर भव्य समारोह की योजना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई कार्यकारी समिति की बैठक। चौवन देशों में राष्ट्रपिता की प्रतिमा का अनावरण करने के अलावा स्मारक सिक्का और डाक टिकट भी होगा जारी। प्लास्टिक कचरा जमा करने के लिए देश भर में लोग करेंगे श्रमदान। और किंगस्टन में वेस्टइंडीज के खिलाफ दूसरे क्रिकेट टेस्ट के पहले दिन कप्तान विराट कोहली और मयंक अग्रवाल के अर्धशतक से मजबूत स्थिति में भारत। आज पांच विकेट पर दो सौ चौसठ रन से आगे खेलेगी टीम इंडिया। ऋषभ पंत 27 रन और हनुमा विहारी 42 रन बनाकर क्रीज पर मौजूद। सरकार ने कल बैंकिंग क्षेत्र को लेकर एक बड़ा ऐलान किया है, जिसके तहत 10 सरकारी बैंकों को विलय के बाद चार बड़े बैंकों में तब्दील किया गया है। केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कहा कि बैंकों को अंतर्राष्ट्रीय आकार का बनाने के साथ पांच ट्रिलियन डॉलर की इकोनॉमी का लक्ष्य हासिल करने की दिशा में ये कदम है।
शुक्रवार को सरकार ने बैंकिंग सेक्टर में मर्जर यानी विलय को लेकर बड़े ऐलान कर दिए। इसके तहत 10 बड़े बैंकों को मिलाकर चार बड़े बैंकों में तब्दील करने का फैसला किया गया। मर्जर का यह तीसरा फेज था। इसके तहत Punjab National Bank, Oriental Bank of Commerce और यूनाइटेड बैंक का आपस में विलय हो गया है और इसे पंजाब नेशनल बैंक के नाम से जाना जाएगा। दूसरे मर्जर में इलाहाबाद बैंक और इंडियन बैंक का मर्जर किया गया। तीसरे फैसले में यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में आंध्रा बैंक और कॉरपोरेशन बैंक का विलय हुआ, जबकि केनरा बैंक में सिंडिकेट बैंक का विलय हुआ है।
The large capacity of one bank, the technology driven capacity of another, and the strong deposit franchise the third has are all being brought together. So Punjab National Bank, Oriental Bank of Commerce and United Bank will be brought together and they shall form the second largest public sector bank with business of 17.95 lakh crores, which is at least approximately 1.5 times that of Punjab National Bank. So that will be the first one that we're talking about. The second largest branch network that is available in India will be of theirs with 11,437 branches. So the first one that we are announcing is Punjab National Bank, Oriental, Oriental Bank of Commerce and United Bank. Three together. What will this give us? A high CASA and lending capacity combined in consolidated bank.
ये माना जा रहा है कि इकोनॉमी में आई सुस्ती को दूर करने के लिए मोदी सरकार ने बड़ा फैसला किया है। साथ ही बैंकों को इकोनॉमी का ड्राइवर बनाने की भी कोशिश की गई है। विलय से कर्ज देने की लागत कम होगी और सरकारी बैंकों की अर्थव्यवस्था भी मजबूत होगी।
For better board committee functioning, boards given mandate to reduce or to rationalize board committees. In some cases there are very many, in some there aren't as many. So they will be given the complete power to decide what the size should be ideally for them. For compliance of risk appetite framework, that is where we are also getting somebody from the market with adequate remuneration, and they will be given enough veto power to take a decision or to veto a decision from being taken.
वित्त मंत्री ने कहा कि 2004 से 2014 के बीच यूपीए सरकार के कार्यकाल में बैंकों ने जिस तरह लोन दिए, उनसे उपजे एनपीए ने अर्थव्यवस्था के साथ साथ उनकी भी सेहत को खराब किया। उन्होंने कहा कि 250 करोड़ से ज्यादा के हर कर्ज पर नजर रखी गई और एनपीए आठ दशमलव छह पाँच लाख करोड़ से घटकर सात दशमलव नौ लाख करोड़ हो गया।
Gross NPAs have come down. So in December 2018, if you had 8.65 crore, uh, lakh crores, now the asset quality has improved, NPAs have come down, and the level at which they are today is only 7.90 lakh crores.
2017 में 27 सरकारी बैंक थे और अब 12 सरकारी बैंक होंगे। एसबीआई के बाद पीएनबी अब दूसरे नंबर का सबसे बड़ा बैंक बनेगा। इस साल जनवरी में कैबिनेट ने देना बैंक, विजया बैंक और बैंक ऑफ बड़ौदा का मर्जर मंजूर किया था। इससे पहले 2017 में सरकार ने एसबीआई में पाँच सहयोगी बैंकों का भी विलय कर दिया था। सरकार ने कहा है कि इन मर्जर से किसी की नौकरी पर कोई खतरा नहीं होगा।
सरकार ने बैंकों के मर्जर का ये तीसरा बड़ा निर्णय लिया है, जिसके तहत अब 10 बैंकों को मिलाकर चार बड़े बैंक बनाए गए हैं। यानी कुल मिलाकर अब 27 की जगह देश में 12 पब्लिक सेक्टर बैंक हैं। और सरकार का यह मानना है कि इससे देश की अर्थव्यवस्था को न सिर्फ पाँच ट्रिलियन डॉलर इकोनॉमी की दिशा में आगे बढ़ाया जा सकेगा, बल्कि बैंकों की इन संख्या से ग्राहकों को भी अब ज़्यादा सुविधाएं मिल सकेंगी। दिल्ली में दुष्मंता के साथ पंचानन मिश्रा, Rajya Sabha TV.
मौजूदा वित्त वर्ष की पहली तिमाही के दौरान आर्थिक विकास की दर पाँच फीसदी दर्ज की गई है। सुस्त मांग और निवेश घटने की वजह से जीडीपी ग्रोथ में गिरावट देखने को मिली है। सीएसओ की तरफ से जारी किए गए आंकड़ों के मुताबिक पहली तिमाही के दौरान मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर की ग्रोथ सिर्फ दशमलव छह प्रतिशत दर्ज की गई है, जबकि कृषि क्षेत्र की ग्रोथ दो प्रतिशत दर्ज की गई है।
Quarterly indicators report short-term changes in the different economic parameters, and it is important to note significant upward trends in electricity and power generation, which has grown by 8.6% as per IIP, among other indicators. Uh, what we must definitely take into account here is that typically world over, electricity and power generation is a good leading indicator, uh, and therefore its growth by 8.6% compared to 4.3% earlier is, is definitely something that we should uh, take note of, which may indicate, together with uh, the growth in credit at about 12%, may indicate that there are some green shoots towards a higher growth rate.
Income tax return भरने की आज आखिरी तारीख है। अगर आप टैक्स के दायरे में आते हैं और आपने 31 अगस्त तक आईटीआर नहीं भरा तो आप पर भारी भरकम लेट फीस लग सकती है। अगर 31 अगस्त तक रिटर्न नहीं फाइल हुआ तो 1 सितंबर से 31 दिसंबर 2019 के बीच रिटर्न दाखिल करने पर पाँच हजार रुपए और 31 दिसंबर के बाद दस हजार रुपए जुर्माना लगेगा। सीबीडीटी ने स्टार्टअप कंपनियों से जुड़ी शिकायतों के निवारण को एक विशेष प्रकोष्ठ बनाए जाने को अधिसूचित कर दिया। ये पाँच सदस्यीय प्रकोष्ठ एंजल कर और अन्य कर से जुड़ी समस्याओं को देखेगा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने पिछले हफ्ते सीबीडीटी में इस तरह का प्रकोष्ठ बनाने की घोषणा की थी। असम में अब से कुछ देर बाद एनआरसी की फाइनल लिस्ट जारी की जाएगी। राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर को पूरा करने की प्रक्रिया लगभग पूरी कर ली गई है और आज उच्चतम न्यायालय के निर्देश के मुताबिक एनआरसी सूची को सरकार प्रकाशित करेगी। सरकार ने आज प्रकाशित होने वाले राष्ट्रीय नागरिक रजिस्टर यानी एनआरसी की अंतिम सूची के मद्देनजर सभी तैयारियां कर ली हैं ताकि लोग आसानी से अपने नामों की जांच कर सकें। लोग एनआरसी की वेबसाइट A S S A M यानी N R C Assam dot N I C dot I N पर अपने आवेदन रसीद संख्या टाइप करके ऑनलाइन जानकारी ले सकते हैं। इसके अलावा लोग राज्य सरकार द्वारा स्थापित किए गए सेवा केंद्रों में जाकर अपना स्टेटस चेक कर सकते हैं और इस पूरी प्रक्रिया में असम के लोगों को जो भी मदद की जरूरत होगी वो उन्हें उपलब्ध कराई जाएगी। राज्य के मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल ने कहा कि सरकार इस संबंध में लोगों को हर तरह की मदद देगी। मुख्यमंत्री ने यह भी भरोसा दिलाया कि जिन लोगों के नाम एनआरसी में शामिल नहीं किए गए हैं उन्हें अपील दाखिल करने का मौका मिलेगा। और केंद्रीय गृह मंत्रालय के निर्देशों के अनुसार विदेशी न्यायाधिकरण में उनका पक्ष सुना जाएगा। एहतियात के तौर पर सुरक्षा बलों की इक्यावन अतिरिक्त कंपनियों को राज्य में तैनात किया गया है।
The excluded person need not have to worry. In this regard, Union Home Ministry has very clearly notified that whoever name will be excluded, they will get ample opportunity to appeal in the FT court. And the earlier time period was 60 days, but it has been extended for the convenience of the people for 120 days. So as long as appeal is there, no one will be treated as foreigners, because to declare a person foreigners is only the authority of the FT. So in this regard, no one has to panic, and we on behalf of the government of Assam want to assure you that everyone will be taken special care of, and whoever will be required the legal assistance, government of Assam will extend wholehearted support to them. In this regard, I appeal all of you to maintain peace and tranquility in the state of Assam.
सरकार के महात्मा गांधी की 150वीं जयंती के मौके पर अहमदाबाद में साबरमती रिवर फ्रंट पर भव्य समारोह करने की योजना है। इस अवसर पर स्मारक सिक्का और डाक टिकट जारी किया जाएगा। सरकार ने शुक्रवार को जारी एक बयान में कहा कि 2 अक्टूबर का कार्यक्रम इस मौके पर आयोजित किए जाने वाले कई कार्यक्रमों का हिस्सा है। इस मौके पर चौवन देशों में गांधी की आवक्ष प्रतिमा का अनावरण करने की भी योजना है। बयान में कहा गया है कि राष्ट्रपिता की 150वीं जयंती के मौके पर कई कार्यक्रम आयोजित किए जाएँगे और राष्ट्रपिता की 150वीं जयंती मनाने के लिए कार्यकारी समिति की बैठक शुक्रवार को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में हुई। बैठक में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, गृह मंत्री अमित शाह, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन और राज्यसभा में विपक्ष के नेता गुलाम नबी आजाद भी मौजूद थे।
सीबीआई ने शुक्रवार को देश भर में 150 जगहों पर एक साथ अचानक तलाशी ली है। सीबीआई ने शुक्रवार को रेलवे, परिवहन, बैंक और बीएसएनएल समेत कई विभागों में तलाशी ली। सीबीआई ने उन जगहों की तलाशी ली जहां आम आदमी और छोटे व्यापारियों को सबसे ज्यादा परेशान किया जाता है। सीबीआई ने भारत के प्रमुख शहर दिल्ली, जयपुर, जोधपुर, गुवाहाटी, श्रीनगर, शिलोंग, चंडीगढ़, शिमला, चेन्नई, मदुरई, कोलकाता सहित कई शहरों में तलाशी ली। इन दफ्तरों में यह जानने की कोशिश की गई कि यहां किस तरह से लोगों की शिकायतों को निपटाया जा रहा है। आईएनएक्स मीडिया धन शोधन मामले में पी चिदम्बरम की सीबीआई हिरासत तीन दिन के लिए बढ़ाई गई है और सीबीआई की विदेश अदालत ने विशेष अदालत ने चिदम्बरम को 2 सितंबर तक सीबीआई हिरासत में भेज दिया है। शुक्रवार को चिदम्बरम की सीबीआई रिमांड खत्म हो रही थी और इसलिए उन्हें सीबीआई ने राउज एवेन्यू कोर्ट में पेश किया गया। दिल्ली के राउज एवेन्यू कोर्ट में शुक्रवार को नेशनल हेराल्ड मामले की सुनवाई हुई और इस मामले में कांग्रेस के अंतरिम अध्यक्ष सोनिया गांधी, पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी सहित कई वरिष्ठ कांग्रेसी नेता आरोपी हैं। राज्यसभा सांसद सुब्रमण्यम स्वामी की याचिका पर सुनवाई हुई और इस मामले में स्वामी शिकायत करता है। अदालत में कांग्रेस के वकील ने स्वामी का क्रॉस एग्जामिनेशन करते हुए दो घंटे तक सवाल जवाब किए। अगली सुनवाई अब 28 सितंबर को होगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के प्रधान सचिव नृपेंद्र मिश्रा रिटायर हो रहे हैं और उनकी जगह पीके सिन्हा को प्रधानमंत्री का नया प्रधान सचिव नियुक्त किया गया है। नृपेंद्र मिश्रा की कार्यमुक्ति की पुष्टि खुद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्विटर पर की और उनके मुताबिक वो सितंबर के दूसरे सप्ताह में इस जिम्मेदारी से मुक्त हो जाएँगे। प्रधानमंत्री ने ट्वीट करके उन्हें बेहतर भविष्य के लिए शुभकामनाएं दी हैं। प्रधानमंत्री ने ट्वीट करके बताया कि नृपेंद्र मिश्रा ने अपने पद से कार्यमुक्त होने की इच्छा जताई थी, जिसके बाद उन्होंने नृपेंद्र मिश्रा से दो सप्ताह तक अपने पद पर बने रहने का अनुरोध किया है। नृपेंद्र मिश्रा की जगह 1977 बैच के सेवानिवृत्त आईएएस अधिकारी पीके सिन्हा को पीएमओ में स्पेशल ड्यूटी के अधिकारी के रूप में नियुक्त किया गया है। राजीव गौबा ने कैबिनेट सचिव का पदभार संभाल लिया है। उन्होंने पीके सिन्हा की जगह ली है। राजीव गौबा इससे पहले केंद्रीय गृह सचिव थे और अब वो दो साल तक कैबिनेट सचिव के पद पर रहेंगे। राजीव गौबा झारखंड कैडर के उन्नीस सौ बयासी बैच के आईएएस अधिकारी हैं। मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने राजीव गौबा की कैबिनेट सचिवालय में विशेष ड्यूटी पर अधिकारी के रूप में नियुक्ति को मंजूरी दी थी। भारत ने पाकिस्तान में सिख लड़की का अपहरण के बाद जबरन धर्म परिवर्तन और निकाह के मामले में पाकिस्तान से उचित कार्रवाई की मांग की है। विदेश मंत्रालय ने कहा कि देश के अलग-अलग सामाजिक संगठनों और सिख समुदाय से इस बारे में शिकायत मिली है। उन्होंने इस बारे में पाकिस्तान की सरकार से चिंता भी जताई है और तुरंत उचित कार्रवाई करने के लिए कहा गया है।
ताइवान ने अनुच्छेद 370 को हटाने के मामले पर भारत के रुख का समर्थन किया है। भारत में ताइवान के राजदूत तेन चुंगक्वांग ने शुक्रवार को दिल्ली में एक सवाल के जवाब में कहा कि ये भारत का अंदरूनी मामला है कि वो अपनी सीमा के अंदर फेरबदल करे। अगर इसके बावजूद कोई मसला हो तो इसे भारत और पाकिस्तान को बैठकर आपसी बातचीत से हल करना चाहिए। ताइवान के राजदूत ने कहा कि इसे भारत और पाकिस्तान के द्विपक्षीय मामले के रूप में ही देखा जाना चाहिए। ताइवान के राजदूत दिल्ली में अपने देश के युवा प्रतिनिधियों के सम्मान में आयोजित दिल्ली स्टडी ग्रुप के कार्यक्रम में हिस्सा लेने आए थे।
I think this uh, issue is Indian government takes and reorganize the boundaries. And uh, also we see it is the issue between India and Pakistan. So we consider is rather an issue between these two countries. But we also pay a very close uh, attention. We are hoping the issue can be resolved.
Bharat में तेजी से बढ़ते इंटरनेट की पहुंच के साथ ही तेजी से फैलते ई कॉमर्स बाजार को देखते हुए भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग ने दिल्ली के इंडियन हैबिटेट सेंटर में एक, दिव, एक दिवसीय वर्कशॉप का आयोजन किया। इसका विषय था e commerce changing competition landscape in India. इस मौके पर नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार ने कहा कि देश में इंटरनेट की कनेक्टिविटी तेजी से बढ़ी है, जिससे ई कॉमर्स का दायरा भी बढ़ा है। उन्होंने भारत को विश्व पटल पर ई कॉमर्स में तेजी से बढ़ने वाला देश भी बताया। साथ ही उन्होंने कहा कि ई कॉमर्स की सबसे अच्छी बात है कि ऑनलाइन मिलने वाले प्रोडक्ट में कई सामान ऐसे होते हैं जो घरों में बनाए जाते हैं और उन्हें घर की महिलाएं बनाती हैं, जो समाज और देश के विकास के लिए काफी अच्छा है। कार्यशाला में अलग अलग विषयों पर पैनल डिस्कशन हुए, जिसमें तमाम क्षेत्रों से आए प्रोफेशनल्स ने हिस्सा लिया और अपने अपने विचार रखे।
This industry is going to be critical. Uh, our retail trade at the moment, in my view, with all due respect to everybody concerned, does not does, is not matching up to the needs of a 21st century Indian economy. Uh, the new India that we envisage must have also a retail sector which is, you know, which is uh, you know, technology driven, which is modern, which is looking forward, and which is, uh, you know, which is, which is trying to, you know, which is trying to bring in within it a larger and increasing number of sectors within its fold. Uh, you know, so that all the farmers, all our fishermen, all our horticulturalists, etc., are all benefited with this, and the consumer and producers' welfare is gained and is not lost in unnecessary intermediation.
आज़ादी के आंदोलन के महत्वपूर्ण हस्ताक्षर कुमार कालिका प्रसाद सिंह के योगदान पर आधारित पुस्तक का लोकार्पण पद्म विभूषण डॉक्टर कर्ण सिंह ने किया। राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश इस समारोह में मुख्य अतिथि थे। उपसभापति ने कहा कि महानतम योगदान के बावजूद भुला दिए गए स्वतंत्रता सेनानियों पर शोध करके पुस्तक लिखना अहम काम है।
बिहार के बड़े स्वतंत्रता सेनानी कुमार कलिका प्रसाद सिंह पर आधारित पुस्तक का लोकार्पण पूर्व केंद्रीय मंत्री डॉक्टर कर्ण सिंह ने किया। राज्यसभा के उपसभापति हरिवंश इस मौके पर मुख्य अतिथि थे। Kumar Kalika Prasad Singh an unsung hero of our freedom struggle पुस्तक के लेखक लोकसभा सचिवालय के अपर निदेशक डॉक्टर रणवीर कुमार हैं। उपसभापति ने इसे अहम लिखी कृति करार देते हुए कहा कि इसके लिए 1922 से लेकर 1942 तक की सरकारी गोपनीय फाइलों से लेकर उस दौर के अखबारों और विधानमंडल की कार्यवाही की मदद से काफी श्रमसाध्य काम किया गया है। ऐसे नायकों पर पुस्तक रचना एक बड़ा काम है।
कुमार कालिका सिंह जैसे लोग ऐसे ही हैं। उनका साहित्य हमेशा जब जब भी समाज, जब भी व्यक्ति, जब भी हमारी मन स्थिति, जब भी हमारा दौर हताशा, निराशा से गुजरेगा तो प्रेरित करने वाले लोग कुमार कालिका सिंह ही जैसे होंगे और उस पुस्तक की यही उपयोगिता होगी। डॉक्टर रणवीर सिंह जी को, भाई रणवीर जी को मैं जितनी बधाई दूं वह कम है। मैंने देखा है कि किस श्रम से, किस निष्ठा से, किस ऊर्जा से, बल्कि एक हद तक कहे तो इस तरह के सृजन में जो तप और त्याग होता है वह उन्होंने किया। इसके लिए उन्हें खास तौर से बधाई।
दिल्ली के कॉन्स्टिट्यूशन क्लब ऑफ इंडिया में आयोजित इस समारोह में पुस्तक लोकार्पण के बाद अपने वक्तव्य में डॉक्टर कर्ण सिंह ने कहा कि भारत के राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन में कई श्रेणी के नायक पैदा हुए। डॉक्टर कर्ण सिंह ने कहा कि इसका हिंदी में भी प्रकाशन होना चाहिए।
हमारी राष्ट्रीय आंदोलन जो हुआ हरिवंश जी, बहुत अद्भुत आंदोलन रहा और नेता भी अद्भुत उभरे इसमें, अनेक स्तर पे उभरे, राष्ट्रीय स्तर पे उभरे, क्षेत्रीय स्तर पे उभरे, ग्रामीण स्तर पे उभरे। अगर आप देखेंगे इस किताब से उन्होंने जो कार्य किया है वो इतिहास के पन्नों में आ गया है। रणवीर जी, आपने बहुत अच्छा काम किया, आपको मैं बधाई देता हूँ फिर से। और मैं चाहूँगा, एक तो मैं चाहूँगा कि तुरंत इसको, इसका हिंदी में अनुवाद किया जाए।
इस समारोह में पूर्व सांसद पुतुल कुमारी, संतोष भारती और तमाम क्षेत्रों के महत्वपूर्ण लोग मौजूद थे। वक्ताओं का मानना था कि महात्मा गांधी के 150वीं जयंती वर्ष में ऐसे नायकों की याद प्रासंगिक है, जिनके बारे में लोग कम जानते हैं। महान स्वतंत्रता सेनानी कलिका प्रसाद गिद्धौर राज से जुड़े थे, लेकिन गांधी जी के प्रभाव में उन्होंने आजादी के आंदोलन में भागीदारी की और काफी लंबा संघर्ष किया और जेलों में भी रहे। अरविंद कुमार सिंह, Rajya Sabha TV, दिल्ली।
कन्याकुमारी स्थित विवेकानंद शिला स्मारक की पचासवीं वर्षगांठ के अवसर पर विवेकानंद केंद्र एक भारत विजयी भारत के अंतर्गत राष्ट्रव्यापी महासंपर्क कार्यक्रम 2 सितंबर 2019 से शुरू करने जा रहा है। विवेकानंद के संदेश और विवेकानंद शिला स्मारक की गतिविधियों और उसके इतिहास को हर राज्य और उनके मुख्यमंत्री से लेकर आम लोगों तक अवगत कराया जाएगा। ये बात विवेकानंद फाउंडेशन की उपाध्यक्ष निवेदिता भिड़े ने एक प्रेस वार्ता में कही। साथ ही उन्होंने कहा कि विवेकानंद फाउंडेशन 2020 में एक बड़े स्तर पर कार्यक्रम आयोजित करेगा, जिसमें बड़े स्तर से लेकर छोटे स्तर तक के लोग भी भाग लेंगे।
स्वामी विवेकानंद का संदेश, विवेकानंद शिला स्मारक की प्रेरक कहानी और विवेकानंद केंद्र की गतिविधियाँ, इन तीन विषय को लेकर हम राष्ट्रपति से शुरू करते हुए उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और फिर पूरे भारत भर सबसे संपर्क करते हुए हम इन विषयों को लेकर जाएँगे।
एक सितंबर से ट्रैफिक नियम तोड़ना भारी पड़ेगा। केंद्र सरकार ने मोटर व्हीकल एक्ट में बदलाव किया है और संशोधित मोटर व्हीकल कानून पहली तारीख से लागू हो रहा है। सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय ने 28 अगस्त को मोटर वाहन संशोधन अधिनियम 2019 के उन प्रावधानों को अधिसूचित कर दिया है जो पहली सितंबर 2019 से प्रभाव में आ जाएँगे। अधिसूचित किए गए प्रावधानों में सबसे महत्वपूर्ण बढ़े हुए जुर्माने के नियम हैं। वहीं खेल की दुनिया की बात करें तो विश्व बैडमिंटन चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतकर इतिहास रचने वाली भारतीय शटलर पीवी सिंधु ने उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू से आज हैदराबाद में मुलाकात की। उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू ने इस दौरान सिंधु को शानदार जीत पर बधाई देते हुए उनके उज्जवल भविष्य की कामना की। वर्ल्ड चैंपियनशिप के फाइनल में सिंधु ने जापान की नोजोमी ओकुहारा को हराकर स्वर्ण पदक जीता था।
More meaningful and successful life you made. I'm extremely happy to receive uh, Sindhu and her parents after her uh, successful winning the first gold medal. I would like to congratulate her for this historic win, and she is a pride of our nation, and she is a great inspiration for the budding sports men and women across the country.
वहीं किंगस्टन टेस्ट मैच के दूसरे दिन आज टीम इंडिया दो रनों से आगे खेलना शुरू करेगी। हनुमा विहारी और ऋषभ पंत क्रीज पर हैं। मैच के पहले दिन कल वेस्टइंडीज ने टॉस जीतकर टीम को बल्लेबाजी का न्यौता दिया। टीम इंडिया ने पहले दिन पाँच विकेट खोकर दो रन बना लिए हैं। विराट कोहली ने छिहत्तर रन बनाए। इसके अलावा मयंक अग्रवाल ने पचपन रन बनाए। वेस्टइंडीज के लिए कप्तान जेसन होल्डर सबसे सफल गेंदबाज रहे। उन्होंने राहुल, मयंक और विराट समेत तीन विकेट लिए।
और इसी के साथ फिलहाल सुबह नौ बजे की खबरों में मेरे साथ इतना ही। आप बने रहिए Rajya Sabha TV के साथ। नमस्कार।